क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए AD Education चैनल को और साथ में दबाइए घंटी के आइकन को यानी बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो की जानकारियाँ सबसे पहले पाने के लिए।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप इस समय देख रहे हैं NIOS DElEd video lecture series. इस वीडियो लेक्चर सीरीज में NIOS D.El.Ed syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है, तो इससे पहले के जो सभी लेक्चर्स हैं वो आप ज़रूर देखें। इसके लिए आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस पर आप क्लिक करें और सारे लेक्चर्स प्लेलिस्ट में देख लें। और आज हम इस लेक्चर में कवर करने जा रहे हैं, इनफैक्ट शुरू करने जा रहे हैं इकाई 10 कोर्स 501 ब्लॉक 3 की ये आखिरी इकाई है, इकाई 10, जिसका नाम है प्रारंभिक शिक्षा में अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। तो इसमें इंट्रोडक्शन में बताया गया है कि आप इस इकाई में पढ़ने वाले हैं कि अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के बारे में पढ़ेंगे प्रारंभिक शिक्षा के संबंध में, संदर्भ में। और इसमें पढ़ेंगे आप विभिन्न प्रकार के सम्मेलनों के बारे में, जैसे कि जोमैतियन सम्मेलन, विश्व शिक्षा मंच, डकार सम्मेलन। इसके अलावा विकसित और विकासशील देशों की तुलना करेंगे शिक्षा के क्षेत्र में और प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण में अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों की भूमिका और सभी के लिए शिक्षा, एजुकेशन फॉर ऑल के संबंध में जो प्रयास किए गए उसके बारे में जानेंगे। तो यही अधिगम उद्देश्य में भी बताया गया है इसके। आगे हम चलते हैं इसके टॉपिक की तरफ, जो कि है 10.2, जिसका नाम है जोमैतियन कॉन्फ्रेंस सम्मेलन 1990। ये 9 मार्च 1990 को ये थाईलैंड के शहर जोमैतियन में इसका एक विश्व स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसको, जिसका टॉपिक था, जिसका विषय था सभी के लिए शिक्षा। इस सम्मेलन को जोमैतियन सम्मेलन इसीलिए नाम दिया गया। और संयुक्त राष्ट्र के कम से कम 155 देशों ने, 155 कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया, सम्मिलित हुए और सभी के लिए शिक्षा प्रतिभागियों ने इस बात विश्वास की पुनः पुनः पुष्टि की कि शिक्षा सभी के लिए अधिकार है, इस बात को माना और उनने ये प्रतिबद्धता दोहराई, इसके लिए माना और इसको समझा कि सभी के लिए शिक्षा का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए सहयोगात्मक रूप में कार्य करना आवश्यक है। और विभिन्न देशों के प्रतिभागियों ने सभी के लिए शिक्षा मूल जो सीखने की आवश्यकता है की पूर्ति के लिए विश्व घोषणा को, यानी कि एक वर्ल्ड अनाउंसमेंट को स्वीकार किया एक तरह से घोषणा पत्र को। और इस घोषणा पत्र में निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक फ्रेमवर्क फॉर एक्शन, एक क्रियाविधि का एक फ्रेमवर्क बनाया गया सभी के लिए शिक्षा के संबंध में। नामक इस सम्मेलन में आए प्रतिभागियों ने याद किया कि शिक्षा समस्त विश्व के किसी भी आयु के व्यक्ति के लिए एक मौलिक अधिकार है। इसमें आगे कुछ पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट है कि शिक्षा ही वो चीज़ है जो एक विश्व, ऐसे विश्व के लिए आवश्यक है जो कि एक सुरक्षित, स्वास्थ्यकर और संपन्न हो, और शिक्षा ही इसमें सबसे बड़ा योगदान देती है, यानी कि सेफ, हेल्दी और डेवलप्ड वर्ल्ड के लिए ये आवश्यक है। यह जाना कि शिक्षा के किसी भी व्यक्तिगत या सामाजिक विकास के लिए एक पर्याप्त अवस्था तो नहीं है, यानी कि ये केवल यही एक आवश्यक नहीं है, यही काफ़ी नहीं है, पर हाँ ये ज़रूर है कि शिक्षा एक बहुत अनिवार्य अवस्था है, एक अनिवार्य चीज़ है। और यह भी स्वीकारेगा कि परंपरागत ज्ञान और ही है जो कि हमारा, हम जो ज्ञान लेते हैं और वो देश की किसी भी परंपराओं में, सांस्कृतिक विकास में एक बहुत बड़ा सहायता करता है, एक मूल्य होता है ये। अगला पॉइंट है, यह भी स्वीकार किया गया समग्र रूप से शिक्षा को वर्तमान प्रावधान अधिक संगत और गुणात्मक रूप से संशोधित होने चाहिए, यानी कि जो तरीके हैं उनमें बदलाव होना चाहिए जिससे कि वो ऐसे बन सके जिन्हें सभी जगह स्वीकार किया जा सके शिक्षा के संबंध में जो भी प्रावधान है, जो भी चीज़ें बनाई गई हैं। उसके बाद पॉइंट दिया गया है इस बात को जानना कि जो भी एक ठोस बेसिक शिक्षा के उच्च स्तरों को प्राप्त करना जिसमें वैज्ञानिक और प्रौद्योगिक यानी कि साइंटिफिक और इंडस्ट्रियलिस्ट एक तरह से साक्षरता हो और क्षमता हो मजबूत करने की उसमें, और वो आत्म आत्मलंबी बनाती है आदमी को और विकास करती है देश का। तो ये बताया गया है इसमें। इसके बाद पॉइंट बताए गए हैं जो मैथियन सम्मेलन की मुख्य चुनौतियों के बारे में। तो मुख्य चुनौतियों के संबंध में कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जिसमें पहला पॉइंट है मूल अधिगम आवश्यकताओं को पूरा करना। अब ये ज़रूरी है, इसमें पहला बताया गया है कि बच्चा हो बूढ़ा हो उसके लिए जो शैक्षणिक अवसर प्रदान किए गए हैं उन सभी उसका पूरा लाभ उठा सकें, ये आवश्यक है। और ये चीज़ जो भी रहेगी इसके उद्देश्यों की पूर्ति कैसे होगी, ये अलग-अलग देशों की संस्कृति और अलग-अलग बातों पर निर्भर करती है। समय भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। अगला पॉइंट है आवश्यकताओं की पूर्ति से समाज अप, अ, अ, के व्यक्ति और अपने सामूहिक सांस्कृतिक आध्यात्मिक परंपराओं को बेहतर बना सकते हैं और दूसरों को भी शिक्षा के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं। अगला पॉइंट है शिक्षा विकास का मूल उद्देश्य सामूहिक सांस्कृतिक नैतिक मूल्यों का को बढ़ावा देना और उसे आगे प्रेरित करना, और इन्हीं मूल्यों से व्यक्ति समाज में अपनी उपयोगिता और पहचान को की तलाश करता है। एक तरह से शिक्षा ही है जो व्यक्ति को समाज में पहचान और उसकी योग्यता को साबित करने में सहायता करती है। अगला पॉइंट है बेसिक शिक्षा जीवन के अंत तक आपको सीखने और मानव विकास का आधार होती है। तो ये हम जानते हैं कि शिक्षा शुरुआत से लेकर जीवन के अंत तक हमारे लिए बहुत आवश्यक है। दूरदृष्टि को रूप देना सेकंड पॉइंट है इसमें। दूरदृष्टि का मतलब है कि ऐसी चीज़ों को समझना कि वर्तमान संसाधन स्तरों का क्या है, यानी कि रिसोर्सेज क्या है एजुकेशन के लिए, क्या-क्या इंस्टीट्यूशनल ढांचा है, यानी कि संस्था का ढांचा है, पाठ्यचर्या कैसी है, क्या विधियों से सिखाया जा रहा है, इन सभी के बारे में एक दूरदृष्टि का प्रयोग करना। अगले पॉइंट बताया गया है, इस विस्तृत दूरदृष्टि को निम्नलिखित आने चाहिए। इस दूरदृष्टि के अंतर्गत निम्नलिखित चीज़ों को कवर करना चाहिए। अभिगम्यता को सार्विक बनाना और निष्पक्षता को प्रोत्साहित करना, यानी सीखने को सभी के लिए उपलब्ध कराना, पहुँच को शिक्षा की, और निष्पक्षता यानी सभी को समान रूप से उपलब्ध कराना। सिखाने पर फोकस करना, केवल किताबी पढ़ाने से नहीं होता, केवल वाकई में सीख सकें इस पर फोकस करना। बेसिक शिक्षा के संसाधनों और कार्य क्षेत्र को व्यापक बनाना, तो जो बेसिक शिक्षा है उसको सिखाने के जो भी साधन है उनको बेहतर बनाया जाए, इसके कार्य क्षेत्र को और बढ़ाया जाए। अगला पॉइंट है अधिगम के लिए जो माहौल है उसको अच्छा बनाना, उसको बेहतर बनाना, उसमें वृद्धि करना सिखाने के लिए जो मेनली। और अगला पॉइंट है भागीदारी को मजबूत बनाना। भागीदारी से मतलब है कि सभी समाज के सभी वर्ग हर स्तर पर इसमें या संस्थाएँ इसमें पार्टिसिपेट करें ताकि इसको फ़ायदा हो सके शिक्षा को आगे बढ़ाने में। उसके बाद अगला पॉइंट है मानव प्रगति और सशक्तिकरण के लिए जो भी योग्यता और क्षमताओं इस बात पर निर्भर करती है कि शिक्षा प्राप्ति के लिए व्यक्तियों को समर्थ किया जाए। तो यानी कि हर तरह का सशक्तिकरण मानव विकास का एक ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए इस दिशा में व्यक्ति को शिक्षा से ही समर्थ किया जा सकता है, ये बताया गया है। अगला पॉइंट है थर्ड पॉइंट, अभिगम्यता का सार्वजनिकीकरण और निष्पक्षता को प्रोत्साहित करना। तो इसमें बताया गया है कि गुणवत्ता बेसिक शिक्षाओं की विस्तार किया जाए जिससे कि जो असमानता है, विषमता है, उनको कम करने में सहायता मिले, यानी कि क्वालिटी एजुकेशन हो और उसकी जो कठिनाइयाँ उनको दूर किया जाए। बेसिक शिक्षा निष्पक्षपूर्ण हो, यानी कि बिना किसी पक्षपातपूर्ण रवैये के सबको मिले और इसमें एक सीखने का स्तर अच्छा बनाया जाए और सबको उपलब्धियाँ प्राप्त करने का अवसर मिले। अगला पॉइंट है, सबसे महत्वपूर्ण आवश्यक है लड़कियों की और महिलाओं की शिक्षा के लिए व्यवस्था की जाए और शिक्षा में गुणवत्ता सुधार लाया जाए और सब में जो भी बाधाएँ आ रही हैं उनको दूर दूर किया जाए। अगला पॉइंट है, शैक्षणिक विषमताएँ जो हैं को दूर करने के लिए एक भागीदारी हो, यानी कि किसी भी आधार पर किसी से भेदभाव ना हो, शिक्षा सभी के लिए समान रूप से उपलब्ध हो और सभी प्रकार के अवसर भी हर समूह को मिलें। अगला पॉइंट है, नियोग्य अशक्त बच्चों के लिए आवश्यकता है कि वो बच्चों तक आप जो शिक्षा की पहुँच है वो आसानी से हो, इसको शिक्षा में एक महत्वपूर्ण अंग मान मानकर जोड़ा जाए, ये हम पहले भी जानते हैं। अगला पॉइंट है अधिगम पर फोकस करना। तो अधिगम पर फोकस करने का मतलब है कि सिखाने पर फोकस किया जाए, ना कि केवल थ्योरेटिकल ज्ञान दिया जाए। इस बात पर ध्यान दिया जाए कि जो सिखाया जा रहा है उससे वाकई में लोग कुछ सीख रहे हैं, उनका फ़ायदा हो रहा है या नहीं। बेसिक शिक्षा का फोकस वास्तविक अधिगम प्राप्ति यानी सीखने पर है और समस्याओं के निराकरण पर है। इसके बाद पॉइंट है फिफ्थ पॉइंट, बेसिक शिक्षा के साधनों और कार्य क्षेत्र को व्यापक बनाना। अब इस संबंध में जो जटिलताएँ हैं बेसिक शिक्षा के संबंध में, उसमें उनको दूर करना, इसके लिए कुछ पॉइंट बताए गए हैं, कुछ घटक बताए गए हैं, घटकों को समावेश किया गया है। पहला पॉइंट है अधिगम जन्म से ही आरंभ होता है, यानी कि सीखने की प्रक्रिया को जन्म से ही आरंभ किया जाए, बचपन से ही, और परिवार से परे बेसिक शिक्षा का हस्तांतरण शैली प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए, यानी कि बेसिक शिक्षा एक तरह से परिवार से ही हस्तांतरित होती है, शुरुआत की जाती है घर से ही, तो इसमें ये चीज़ बताई गई है। नवयुवक और प्रौढ़ों को जो भी उनकी आवश्यकताएँ अलग-अलग होती हैं और उनकी पूर्ति के लिए विभिन्न प्रकार की अध्यापन शैलियों की आवश्यकता है, यानी कि लोगों के अनुसार अलग-अलग तरह के उम्र के लोगों के अनुसार अध्यापन शैलियों में परिवर्तन किया जाए, सामाजिक मुद्दों को अधिक से अधिक लोगों को शिक्षित किया जाए और बताया जाए सामाजिक मुद्दों के बारे में लोगों को, जिससे कि उनमें अवेयरनेस होगी और वो कुछ कर पाएंगे, इसमें हेल्प कर पाएंगे सामाजिक कार्य कार्रवाई में। अगला पॉइंट है सिक्स पॉइंट अधिगम के लिए पर्यावरण संवर्धन। अब पर्यावरण की बात करें तो एक ऐसा माहौल देना शिक्षा के लिए जिसमें जो पढ़ रहे हैं, जो सीख रहे हैं, उनको सामान्य स्वास्थ्य की भी देखभाल हो, उनकी भावनात्मक स्थिति का भी ध्यान रखा जाए, तो जिससे कि वो अपनी शिक्षा में एक आराम महसूस करेंगे, एक कंफर्टेबल होंगे और शिक्षा में प्रतिभागी बन पाएंगे, यानी उसका लाभ पूरा ले सकेंगे। और बच्चों को ऐसा वातावरण दिया जाए जिसमें हर तरह का उनको फ़ायदा हो और सुरक्षा हो। और प्रौढ़ों के लिए भी जो भी कार्यक्रम चलाए जाते हैं, बड़े लोगों के लिए भी, यानी कि अभिभावकों के लिए, यानी माता-पिताओं के लिए और देखभाल करने वाले लोगों के लिए, संस्थाओं के लिए, तो वो भी आवश्यक है, क्योंकि इसमें वो एक उत्साह के साथ इसमें जुड़ सकें और बच्चों की शिक्षा में ये आवश्यक बताया गया है इसमें एक अच्छा माहौल बनाना। और अगला पॉइंट दे रखा है भागीदारी को मजबूत बनाना। भागीदारी जैसे कि मैंने बताया कि हर स्तर पर नई सक्रिय भागीदारी की आवश्यकता है। सबके लिए शिक्षा का प्रावधान स्थानीय क्षेत्रीय स्तर पर हो और सभी लोग उसमें अपनी भागीदारी निभाएं, तभी देश में इस सभी देशों में इस शिक्षा की जो स्थिति है उसको बेहतर बनाया जा सकता है। सबके लिए शिक्षा के प्रोग्राम को सफल बनाया जा सकता है। अध्यापकों को भी इस संबंध में बहुत कुछ अपनी सेवाएं देनी होंगी। अगला पॉइंट है एक समर्थक नीति संदर्भ विकसित करना, यानी कि एक ऐसी देश में केवल शिक्षा ही संबंध में नहीं, हर क्षेत्र में, चाहे सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, आर्थिक हो, हर क्षेत्र में ऐसी नीतियां बनाई जाएं जो समर्थन करें शिक्षा को बढ़ावा देने में, क्योंकि केवल शिक्षा के क्षेत्र में अगर नीतियां बनाई जाएंगी तो उतना फ़ायदा ना हो शायद, लेकिन अगर हर क्षेत्र में शिक्षा को एक महत्वपूर्ण बात मानकर उससे संबंधित योजनाएं बनाई जाएंगी तो वो बढ़ावा देंगी शिक्षा को, ये बताया गया है। इसी में दूसरा पॉइंट है समर्थक नीति में ही विभिन्न समाजों से अपेक्षा है कि वो बेसिक शिक्षा के लिए एक मजबूत बौद्धिक और वैज्ञानिक पर्यावरण सुनिश्चित करें। तो वही है, सभी समाज के लोगों से, समाज के वर्गों से एक अच्छा वातावरण निर्मित करने की अपेक्षा की जाती है। इसके बाद अगला लास्ट पॉइंट है संसाधन संसाधन संगठन। तो संसाधन संगठन में ये बताया गया है कि जो विभिन्न प्रकार के संसाधन हैं शिक्षा के संबंध में, चाहे वो वित्तीय हो यानी कि पैसों से संबंधित संसाधन हो, या मानव संसाधन जैसे कि जो टीचर्स रखे जाते हैं, जो जो अधिकारी होते हैं शिक्षा को बढ़ावा दे रहे हैं, जो लोग हैं वो भी संसाधन होते हैं, और इस तरफ से उपकरण होते हैं, वो सभी इसमें आ जाते हैं। तो निजी सरकारी सभी टाइप के संगठनों को एक किया जाए और इस चीज़ में वो करा जाए इकट्ठा, और इसको हर तरह से उपयोग किया जाए मानव विकास में और सभी सरकारी एजेंसियाँ इसका लाभ इन चीज़ों का पूरा ले सके, अर्थात के संसाधनों का ये भी सुनिश्चित किया जाए। तो इस पूरे टॉपिक में ये बताया गया है, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इसमें आपको ज्यामितीय सम्मेलन की प्रमुख चुनौतियों को बताया गया है। इनमें अलग अलग पॉइंट के रूप में भी पूछा जा सकता है, जो मैंने आपको अलग अलग बताई हैं। हर पॉइंट को आप अच्छे से करें और ज्यामितीय सम्मेलन कब हुआ, कैसे हुआ, ये ज़रूर आप इम्पोर्टेंट हो सकता है प्रश्न। आप बार बार कहते हैं इंपॉर्टेंट प्रश्न, मैं बताता हूँ इस वीडियो के दौरान, हर लेक्चर के दौरान, उस पर आप ध्यान दें। तो ये लेक्चर हम यहीं ख़त्म करते हैं आज और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जहां हम और आगे जानेंगे 10.2.2 के बारे में। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। लाइक करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो की जानकारियाँ आप तक पहुँचती रहे।